हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप लोग? आज हम चैप्टर फर्स्ट इंटीजर की एक्सरसाइज 1.3 के क्वेश्चंस जो है वो अपने सॉल्व आउट करेंगे। क्वेश्चन सॉल्व करने से पहले हम लोग कुछ इसकी टर्म्स है वो उसको अपने समझ लेते हैं। मल्टीप्लिकेशन ऑफ इंटीजर्स, हम लोग इसमें मल्टीप्लिकेशन ऑफ इंटीजर्स करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, लेकिन उनको करेंगे कैसे? As we know that all positive and all negatives and zero also are integers. For example जैसे हमारे पास यहाँ पे वन uh, है, वन पॉजिटिव नंबर है, पॉजिटिव इंटीजर है और ये नेगेटिव इंटीजर है। दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आंसर क्या आएगा? माइनस। देखो जब भी अपने किन्हीं टू नंबर्स को, अगर एक पॉजिटिव है एक नेगेटिव है, जब अपने उनको मल्टीप्लाई करते हैं तो आपका आंसर हमेशा क्या आएगा? नेगेटिव आएगा। ठीक है, उसके बाद हमारे पास दोनों ही नंबर्स क्या है? नेगेटिव है, तो ये इसका आंसर क्या है आपका? पॉजिटिव आया। ठीक है, नेक्स्ट हमारे पास दोनों पॉजिटिव नंबर्स हैं तो आंसर पॉजिटिव आएगा। अगर हमारे पास यहाँ पे थ्री नंबर्स, थ्री इंटीजर्स हैं, minus one minus one one, तो इन दोनों का मल्टीप्लाई क्या आया? वन वन, आंसर क्या है आपका? वन। ठीक है, उसी तरीके से नेक्स्ट हमारे पास थ्री इंटीजर्स हैं, तीनों ही क्या है आपके? तो इसमें देखो कि हमारे पास इन दोनों का मल्टीप्लाई प्लस वन, फिर माइनस वन, प्लस वन और माइनस वन, माइनस वन आएगा। ठीक है, next minus one minus one minus one minus one, four time है ये। ठीक है, तो इन दोनों का मल्टीप्लाई वन, फिर वन और इसका आंसर क्या आया? वन। और यहाँ पे हम लोग क्या फाइंड करते हैं? We find that if the number of negative integers in a product is even है तो then the product is a positive integer. अगर नंबर ऑफ जो अपने इंटीजर यूज कर रहे हैं, अगर वो दोनों, अगर हमारे पास इवन है टू फोर सिक्स है तो उसका आंसर हमेशा पॉजिटिव आएगा। और अगर हमारे पास नेगेटिव इंटीजर जो है वो क्या है, ऑड में है, जैसे थ्री टाइम मल्टीप्लाई हो रहा है, फोर फाइव टाइम हो रहा है, तो उस टाइम हमारा जो आंसर आएगा वो क्या आएगा? नेगेटिव इंटीजर आएगा। नेक्स्ट हमारे पास प्रॉपर्टीज हैं मल्टीप्लिकेशन ऑफ इंटीजर्स की। कौन कौन सी प्रॉपर्टीज है? फर्स्ट देखो क्लोजर अंडर मल्टीप्लिकेशन। क्लोजर की हम लोग बात करते हैं तो यहाँ हमने एडिशन और सब्ट्रैक्शन की बात की थी, तो यहाँ पे प्रोडक्ट यानी मल्टीप्लाई है। The product of two integers is always an integer. किन्हीं टू इंटीजर्स का या जो भी इंटीजर्स अपने आते हैं उनको अगर अपने मल्टीप्लाई करते हैं वो हमेशा क्या आता है, एक इंटीजर ही आता है। नेक्स्ट हमारे पास कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी में क्या था? The integers can be multiply in any order. अपने इंटीजर्स को किसी भी ऑर्डर में अपने मल्टीप्लाई कर सकते हैं, आंसर आपका हमेशा क्या आएगा? सेम आएगा। चाहे आपने ए इंटू बी करो चाहे बी इंटू ए, दोनों का आंसर क्या आएगा? सेम आएगा।
उसके बाद देखिए मल्टीप्लीकेशन बाय ज़ीरो अगर अपने ज़ीरो के साथ मल्टीप्लाई करते हैं किसी इंटीजर्स को तो अपने को पता है we know that answer will be zero तो हमारा आंसर क्या आएगा? ज़ीरो आएगा, ठीक है? उसके बाद आपका है मल्टीप्लीकेटिव आइडेंटिटी क्या होती है? देखिए, हमने एडिटिव आइडेंटिटी देखी थी लास्ट वीडियो में तो उसमें हमारी जो एडिटिव आइडेंटिटी थी वो क्या थी? ज़ीरो थी, ठीक है? हमारे पास सेम नंबर कब आता है? जब अपने ज़ीरो ऐड करते हैं। यहाँ पे अपने मल्टीप्लीकेटिव आइडेंटिटी फाइंड करते हैं। तो सेम नंबर कब आएगा? जब अपने वन से मल्टीप्लाई करेंगे। So there one is the multiplicative identity for integers okay next हमारे पास एसोसिएटिविटी फॉर मल्टीप्लिकेशन है। ये हमने उसमें भी पढ़ी थी लास्ट वीडियो में भी। तो ये आपके क्या, यहाँ पे क्या होता है कि हमारे पास थ्री इंटीजर्स होते हैं। थ्री इंटीजर्स को अपने मल्टीप्लाई करते हैं, जैसे फ़र्स्ट सेकंड फिर थर्ड को करेंगे, या फिर अगर अपने फ़र्स्ट को बाद में करें सेकंड थर्ड को पहले कर ले तो हमारा आंसर क्या आएगा? सेम आएगा, ठीक है? ये जो अपनी एसोसिएटिविटी और डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी है, ये हमारे आगे क्वेश्चंस में भी आएगी तो इसको अच्छे से इसको समझ लो, ठीक है? तो अपने इसको किसी भी ऐसे इस तरीके से अपने ऑर्डर चेंज कर सकते हैं, ठीक है? डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी में क्या होता है कि हमारे पास टू इंटीजर्स एडिशन में होते हैं या सब्ट्रैक्शन में होते हैं तो उनको अगर अपने मल्टीप्लाई करते हैं किसी से तो यहाँ पे देखो a into B plus C है तो अपने इसको सॉल्व करेंगे जब तो पहले a into B plus फिर ए इंटू सी यानी इस बाहर वाले जो इंटीजर्स को इंटीजर को अपने अंदर वाले इंटीजर्स के से अलग अलग मल्टीप्लाई करते हैं और बीच में जो साइन होता है वही अपने यूज़ करते हैं, ठीक है? यहाँ पे माइनस भी हो सकता है प्लस माइनस दोनों के लिए आती है, ठीक है? इस, इसका एग्ज़ाम्पल देखो, जैसे three into four plus eight है तो इसको अपने कैसे राइट करेंगे? पहले थ्री को फोर से मल्टीप्लाई किया, फिर थ्री को एट से मल्टीप्लाई किया तो इनका आंसर क्या आया? थर्टी सिक्स आया, ठीक है? इसको आप अच्छे से इसको दोबारा से आप समझ लेना, क्योंकि ये दोनों प्रॉपर्टीज़ हम लोग आगे क्वेश्चंस में यूज़ करेंगे। देखिए, आगे हम लोग एक्सरसाइज 1.3 के क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। इसमें हमारा जो फ़र्स्ट क्वेश्चन है, इसमें find each of the following product इन सब के आपको प्रोडक्ट फाइंड करने हैं। मैंने आपको ये सभी समझाए हैं कि इस तरीके से अपने करने हैं। नेगेटिव और पॉजिटिव को मल्टीप्लाई करेंगे तो अपने कैसे सॉल्व करेंगे, ठीक है? साइन किस चीज़ का आएगा, ये आपको मैंने अच्छे से समझाया है, ठीक है? ये सब आपको क्या करने हैं, मल्टीप्लाई ही करने हैं। ये आपका एच डब्ल्यू है, ये आपको खुद करना है क्वेश्चन। इसका सेकंड क्वेश्चन देखो, वेरीफाई द फॉलोइंग. हमारे पास क्वेश्चन अपने को गिवन है eighteen into seven plus three, seven plus minus three है यहाँ पे, ठीक है? और इक्वल में आपका eighteen into seven plus eighteen into minus three. अपने को वेरीफाई करना है कि इक्वल के दोनों साइड जो आपके गिवन है इनके दोनों का प्लस माइनस जो मल्टीप्लाई है वो क्या सेम आ रहा है, तो अपने क्या करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे। सबसे पहले हम लोग ब्रैकेट सॉल्व करते हैं, तो यहाँ पे सेवन प्लस माइनस क्या हुआ, माइनस हुआ, seven minus three four, और ये आपका इसका आंसर आया सेवेंटी टू। उसी तरीके से नेक्स्ट इसमें देखो, इसको मल्टी पहले ब्रैकेट सॉल्व करेंगे, उसके बाद में अपने इसको प्लस को सॉल्व करेंगे। तो eighteen into seven one twenty six, यहाँ पे एटीन इंटू माइनस थ्री है तो माइनस यहाँ पे क्या आया eighteen into minus three minus fifty four, तो प्लस माइनस माइनस हो गया यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे आपका आंसर आया सेवेंटी टू। तो दोनों आपकी left hand side and right hand side क्या है, इक्वल है, तो अपने बोल सकते हैं ये क्या है आपका हैंस वेरीफाइड, ये आपका वेरीफाइड हो चुके हैं। उसी तरीके से इसका बी पार्ट है, ये भी आपका इस, इसी तरीके से आपको करना है। नेक्स्ट इसका थर्ड क्वेश्चन देखिए, for any integers a what is minus one into a equal to. किसी भी इंटीजर्स अपने ए की वैल्यू कुछ भी हो सकती है, उसके लिए अपने को इसकी वैल्यू फाइंड करनी है माइनस वन के साथ मल्टीप्लाई करके। तो अपने को पता है अगर अपने माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमेशा हमारे पास क्या आता है, नेगेटिव इंटीजर्स आएगा। तो ये आपका क्या है, आंसर है। इसका सेकंड पार्ट देखिए, determine the following integers whose product with minus one. अपने पास यहाँ पे ए बी सी तीन पार्ट गिवन है, तो अपने को क्या फाइंड करना है, इसका माइनस वन के साथ में ईच का मल्टीप्लाई फाइंड करना है। तो माइनस वन ट्वेंटी टू ये प्लस का हुआ, माइनस वन माइनस और माइनस क्या होते हैं, मल्टीप्लाई में प्लस होते हैं, ठीक है। इसका आपका minus one thirty seven minus thirty seven और थर्ड में जीरो है, तो ये इसका क्या आएगा, जीरो ही आएगा। फोर्थ क्वेश्चन देखिए, starting from minus one into five write various products showing some pattern to show minus one into minus one equal one. क्या करना है इस क्वेश्चन में अपने को, माइनस वन इंटू फाइव से अपने को स्टार्ट होना है, स्टार्ट करना है क्वेश्चन अपना आंसर, और minus one into minus one तक जाना है, ठीक है। तो देखो इस तरीके से अपनों ने किया, पहले फाइव से फोर थ्री टू वन फिर जीरो फिर माइनस वन, इस तरीके से अपना पैटर्न शो हुआ, ठीक है। तो अपने कह सकते हैं दस वी कैन कंक्लूड, अपने यहाँ पे क्या कंक्लूड करते हैं, हमारे पास क्या रिजल्ट मिलता है कि अगर अपने पास वन नेगेटिव इंटीजर है और वन पॉजिटिव है तो हमारा आंसर क्या आएगा, नेगेटिव आएगा, ठीक है। अगर वन दोनों ही क्या है नेगेटिव इंटीजर्स है तो हमारा आंसर क्या आता है, पॉजिटिव आता है। यही अपने को यहाँ पे शो करना था। उसके बाद क्वेश्चन फिफ्थ देखो, find the product using suitable properties. अपने को प्रॉपर्टीज यूज करके जो आपके प्रोडक्ट्स आपको गिवन है ये आपको सॉल्व करने हैं। अच्छा, इसमें आपको मैं हिंट देती हूँ, कम्यूटेटिव और डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी ही आपको यूज करनी है, ठीक है। ये आपका होमवर्क का क्वेश्चन है, ये आपको खुद करना है। कम्यूटेटिव और डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी आप लगाओगे, ठीक है, इन इन सभी क्वेश्चंस में। उसके बाद हमारा क्वेश्चन सिक्स देखो, A certain freezing process requires that room temperature can be lowered from 40 degrees Celsius at the rate of 5 degrees Celsius every hour. Uh, 40 degrees temperature है वो आपका एवरी आवर 5 डिग्री क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है। तो then what will be the room temperature 10 hours after the process begin, मतलब 10 आवर्स के बाद में आपको बताना है। तो इजी है, प्रेजेंट रूम टेम्परेचर कितना है, 40 डिग्री है, डिक्रीज कितना हो रहा है एवरी आवर 5 डिग्री। सो अपने आफ्टर 10 आवर्स कितना होगा, तो देखो 40 तो अभी है प्रेजेंट में, प्लस तो अपने को क्या करना है, टेन are के बाद में करना है, यहाँ पे मल्टीप्लाई माइनस फाइव करेंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पे क्या हो रहा है, डिक्रीजिंग हो रही है, कम हो रहा है। तो यहाँ पे क्या हुआ, ten into minus five minus का फिफ्टी हुआ ये, ठीक है। तो ये आपका आंसर आया minus ten degree Celsius. Forty minus fifty क्या आया, माइनस टेन डिग्री सेल्सियस। उसके बाद क्वेश्चन सेवन देखो, in a class test containing ten questions, five marks are awarded for every correct answer and minus two marks are awarded for every incorrect answer and zero for questions not attempted. यहाँ पे फाइव मार्क्स दिए जाते हैं जब करेक्ट आंसर आता है, माइनस टू जब इनकरेक्ट आंसर है और जीरो जब क्वेश्चन अटेम्प्ट ही नहीं करते, ठीक है। तो इसके बेस्ड आपके क्वेश्चन हैं यहाँ पे। देखो फर्स्ट देखो, Mohan gets four correct and six incorrect answer, what what is his score. Second है Reshma gets five correct and five incorrect answers, what is her score, उसका अपने को फाइंड करना है। uh, इसी तरीके से थर्ड इसका है Heena gets two correct and five incorrect answer out of seven question she attempts, what is her score. तो अपने को तीनों के स्कोर फाइंड करने हैं। तो देखिए पहले मोहन का अपने फाइंड करते हैं। Mohan gets marks four four correct questions, उसने कितने करेक्ट क्वेश्चंस किए, फोर किए, तो उसको मार्क्स कितने मिलेंगे, फोर इंटू फाइव ट्वेंटी। और उसने सिक्स क्वेश्चन क्या किए, उसने इनकरेक्ट किए, तो six into minus two equal minus twelve. Then total score of Mohan twenty, four into five plus six into, this is the sign of multiply, six into minus two minus twelve. So total score of Mohan is eight marks, ठीक है। सेम ऐसे ही आपको रेशमा और हिना का भी फाइंड करना है। नेक्स्ट आपका एट्थ क्वेश्चन देखो, A cement com- uh, company earns a profit uh, of rupees 8 per bag of white cement cement uh, sold and a loss of rupees 5 per bags of grey cement sold. क्या मीन है, सीमेंट कंपनी है वो क्या करती है, अगर वो वाइट सीमेंट को अगर सोल्ड करती है तो उसके ऊपर उसको रुपीज एट का प्रॉफिट मिलता है, और अगर वो ग्रे सीमेंट को सोल्ड करती है तो उसको फाइव रुपीज का क्या होता है, लॉस होता है। तो इसके बेस्ड अपने क्वेश्चन है हमारे पास। देखो, the company sells 3000 bags of white cement and 5000 bags of grey cement in a month. What is its profit or loss? Easy है, 3000 इंटू एट करोगे और 5000 इंटू फाइव करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा प्रॉफिट और लॉस। अगर वो व्हाइट सीमेंट सोल्ड करती है तब तो उसको प्रॉफिट होता है, और अगर वो ग्रे सोल्ड करती है तो उसको क्या होता है, लॉस होता है। अगर यहाँ पे वैल्यू किसकी आएगी, अगर व्हाइट की ज्यादा आई तो उसको क्या होगा, प्रॉफिट होगा, अगर ग्रे की ज्यादा आई तो उसको लॉस होगा, ठीक है। उसके बाद इसका बी पार्ट देखो, what is the number of white cement bags it must sell to have neither profit nor loss.
If the number of grey bags sold is six thousand four hundred bags, उसने कहा है कि अपने को व्हाइट सीमेंट जो बैग्स हैं वो फाइंड कर, करने हैं। जब उसको ना ही तो प्रॉफिट हो रहा है ना ही लॉस हो रहा है, ठीक है। So if the number of grey bags, अगर ग्रे बैग्स कितने हैं उसके पास, कितने सोल्ड करता है वो सिक्स थाउजेंड फोर हंड्रेड बैग्स हैं, ठीक है। तो अपने को नहीं पता कि व्हाइट सीमेंट कितने, व्हाइट सीमेंट जो बैग्स है वो कितने, वो अपने को फाइंड करने हैं, तो उसको आप एक्स लेट कर लेना, आपका आंसर आ जाएगा। उसको ना ही तो प्रॉफिट हो रहा है और ना ही उसको क्या हो रहा है, लॉस हो रहा है, ठीक है। इजी है, हो जाएगा ये, बिल्कुल इजी है। उसको देखो नाइन्थ क्वेश्चन है, replace the blank with in integer. यहाँ पे आपको कुछ फिलअप्स दे रखे हैं, ये आपको क्या करना है, फिल करने हैं। आपको ध्यान से इसको देखना, ऑब्जर्व करना है, फिर इसके क्वेश्चंस के आपको आंसर इसमें फिल अप आपको जो है करना है, ठीक है। Okay, thank you.